तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल लाइफ रिव्यूट हिंडी पे आज हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं एक और एडिदा शूस का लेकिन यह वाला जो है वोमन शूस है पिछली बार जो हमने किया था वह में शूस है मैं लिंक उसका उपर देंगा अगर आपको देखना है तो वह वाला भी आप देख सकते हैं तो यह जो है इसका नाम है एडिदाज स्वीप इट वोमन्स तो मैं तो सब्सक्राइब देखा देता हूं को बॉक्स कैसा है तो बिल्फुल इको फ्रेंडली पैकेज है कोई प्लास्टिक वास्टिक नहीं है नॉनमल काड़ इस साइड में और यह सब्सक्राइब आपको देखना है तो यह अगर आपको देखना है तो साइब देख सकते हैं तो साइस वस्ट्राइब कंट्रियंड इंडिया है बाहर का नहीं है तो अभी इसको निकालते हैं निकाल को दिखाते के क्यासा है तो जैसे की वो लोग कह रहेते हैं यह मेश वाला है तो यहां पर आपको मेश दिखाए दे रहा है यहां पर एक अलग सा फाइबर का दिया हुआ है और यहां पर एडिडास की जो फेमस ट्री स्टैप डिजाइन है यह वाइट में है और यहां पे रेड़ में इस साइड में और पीछे इस साइड में और काफी सौड़ी है काफ़ी हल्का है और यहिए तो यहां इसके लेसट लेस लेस भी बहुत स्ट्रोंग है नाइलन वाला लेस हैं तो यह रहा स्टेंडर्ड वाला ही है जो आपको नॉर्मली दिखता है डिड़ाज में और अंधर भी च्राइट थोड़ा सा पैकिंग मेटरियल है वह भी दिखाल देते हैं और आपको दिखा देते हैं तो यह रहा सका सोल सॉफ्ट है ज्यादा सॉफ्ट नहीं है अल्फा बांस में जैसा और यहां पर एडिडास की ब्रैंडिंग है और यहां पर कुछ लिखावा वाश केर कैसे सको धोना है सोकिंग इन तो पानी में मत भीकोएगा क्लीनिंग के लिए स्ट वाइब दर्ट आफ तो भीके कपड़े से इसको थोड़ा वाइब कर दीजे और डिटर्जन ना और इसको वाशिंग में डाला रहे तो पानी में इसको ना लेके चाहिए और यह अलग और एड़ मॉडल नंबर और यह रणिंग शूज है तो यह लिखावा यहां भी लिखावा रणिंग शूज ठीक है और यह वाला भी बिल्कुल वैसा ही है को डिफरेंस नहीं है तो से लिए इतना ही आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो अगर लगा हो तो लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब करिए और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए थैंक्यू पाई